Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम क्लास सेवन करने वाले हैं। HRTC conductor की ऑलरेडी सिक्स क्लासेस हम कर चुके हैं। तो एग्ज़ाम जो है आपका दिसंबर मंथ में है, बहुत ही कम टाइम रह गया है एग्ज़ाम के लिए। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम टॉप टेन क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि इजी टू टफ लेवल के होंगे। इसके अलावा अगर आपने मेरी पिछली क्लासेस अभी तक नहीं देखी हैं तो ऑलरेडी सिक्स क्लासेस हम कर चुके हैं, तो आप वो जल्दी से देख लीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपको और हेल्प चाहिए इस एग्ज़ाम के लिए तो मिक्स्ड HP GK की प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट की है, उसमें छोटे-छोटे टॉपिक्स जो हैं एग्ज़ाम से रिलेटेड कवर किए गए हैं, तो वहाँ पर जाकर आप इजीली जो है अपने छोटे-छोटे टॉपिक जिससे क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं वो आप इजीली प्रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कांगड़ा जिले का ज्वालामुखी मंदिर किस वास्तुशैली से बना है? Jwalamukhi temple of Kangra district is built in which architectural style? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, चौरस छत शैली यानी कि फ्लैट रूफ शैली, सेकंड है शंकु छत शैली यानी कि पैगोडा शैली, थर्ड है ढलुआ छत शैली यानी कि पेंट रूफ शैली, और फोर्थ है आपका गुंबद शैली यानी कि डोम शैली। तो सबसे पहले तो हम इसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है गुंबद शैली। तो गुंबद शैली किस प्रकार से होती है? तो गुंबद शैली इस प्रकार से होती है। बात करें आपकी चौरस छत शैली, तो चौरस जो होती है वो फ्लैट रूफ होती है, यानी कि वो लगभग समतल छत जो होती है उसे हम फ्लैट रूफ शैली कहते हैं। अब बात करते हैं पेगोडा शैली। तो फ्रेंड्स, ये छतें जो है नीचे से ऊपर की ओर जो है घटती जाती है, यानी कि ये इस प्रकार से होंगी। इसका एग्जाम्पल है आपका मनाली का हिडिंबा मंदिर। अब बात करेंगे जो ढलुआ छत शैली होती है वो इस प्रकार से होगी, मतलब उसकी जो छत होगी एक ही छत होगी और वो थोड़ी ढलान उसके नीचे की तरफ होगी। फिर बात करते हैं गुंबद शैली, वो मैं आपको बता चुकी हूँ कि गुंबद शैली जो है इस प्रकार से आपकी डोम की तरह होती है। अब कुछ एग्जाम्पल्स हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो पेंट रूफ, जो फ्लैट रूफ है आपकी, जो सॉरी पेंट रूफ स्टाइल में जो मंदिर हैं वो कौन-कौन से हैं। तो इसमें आता है मृकुला देवी टेम्पल जो है आपका लाहौल स्पीति का, सेकंड शक्ति देवी टेम्पल छतराड़ी चंबा में जो है, थर्ड, थर्ड है लक्षणा देवी टेम्पल भरमौर चंबा में, और फोर्थ है काली देवी और मृकुला देवी टेम्पल जो है आपका। नेक्स्ट बात करेंगे पैरामेडिकल, जो पैरामेडिकल स्टाइल में जो टेम्पल्स हैं वो कौन-कौन से हैं।
तो इसमें है फ्रेंड्स हाटेश्वरी मंदिर जो है हाटकोटी में, शिव टेंपल हाटकोटी का, महासू टेंपल जो है जुब्बल में वहाँ पे, और शिव टेंपल जो है जुब्बल का देवरा में जो है ये है। अब बात करें पेगोड़ा, जो पेगोड़ा मैंने कहा था छोटी छत उसके ऊपर बड़ी छत उसके ऊपर बड़ी छत, मतलब जो छतें होती हैं वो छोटे से बड़े आकार में बढ़ती जाती हैं। तो इसके लिए जो है बहुत से एग्जाम्पल है। सबसे पहले मनु टेम्पल जो है कुल्लू का वो है, फिर पराशर टेम्पल मंडी में है, सुखदेव ऋषि टेम्पल मंडी का, हिडिम्बा जो है मनाली का मंदिर वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, त्रिपुरा सुंदरी टेम्पल जो है खोखन कुल्लू में, मनु टेम्पल मैं बता चुकी हूँ, आदि ब्रह्मा जो मंदिर है खोखन कुल्लू में, और महेश्वरा टेम्पल जो है किन्नौर में, इसके अलावा जो है आपका चौगान टेम्पल किन्नौर में, ये सभी पेगोड़ा शैली में बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ एग्जाम्पल्स है आपको याद रखने हैं कि हिमाचल के जो टेम्पल है वो किस किस शैली के बने हुए हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है, सिप्पी मेला मशोबरा के नज़दीक किस महीने में मनाया जाता है? In which month is Sipi fair near Mashobra celebrated? Option है मार्च, अप्रैल, मई या जून। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, मई के महीने में मनाया जाता है मशहूर सिप्पी मेला। तो फ्रेंड्स शिमला में आयोजित होने वाला सिप्पी मेला जो है दो किलोमीटर दूर उपनगर सिप सीपुर में मनाया जाता है। इसका जो नाम है वो सिप्पी देवता के नाम पर रखा गया है और यहाँ पर जो है सालाना मई के महीने में जो है मेला आयोजित किया जाता है। और मुख्य आकर्षण जो है गांव देवठी से जो देवता है उसकी यात्रा जो है इस मेले का मुख्य आकर्षण माना जाता है। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और फ्रेंड्स ये जो उत्सव है ज्येष्ठ मई में जो है पहली तारीख को मशोबरा में आयोजित किया जाता है और भगवान सीप के सम्मान में जो है यहाँ पर बकरे का वध भी किया जाता है। और मेले में फ्रेंड्स जादूगरों, कलाबाजों का प्रदर्शन होता है और बहुत ही मनोरंजक मेला जो है यहाँ पे तरह तरह के खेल भी खेले जाते हैं। तो फ्रेंड्स सिप्पी मेले से आपने ये कुछ चीज़ें याद रखनी है कि सिपुर जो है वहाँ से ये शुरू हुआ था और सीप जो देवता हैं उनका जो मेनली रोल रहता है इसमें। अब बात करते हैं किस वर्ष में हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। In which year was Himachal Pradesh University established? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है 1972, सेकंड ऑप्शन है 1975, थर्ड है 1966 और फोर्थ ऑप्शन है 1970। तो रा, जो राइट आंसर है वो क्या है? ऑप्शन डी 1970 में जो है पूरी डेट हम बात करें तो 22 जुलाई।
22 जुलाई 1970 में जो है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। किसने की? हिमाचल प्रदेश विधानसभा द्वारा जो है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय अधिनियम 1970 जो है उन्नीस सौ सत्तर का एचपी अधिनियम संख्या 17 द्वारा जो है इस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। और सबसे पहले जो है इधर विधि संकाय जो है उसी दिन अस्तित्व में आ गया था और इसके बाद जो है अन्य विभाग जो है बनाए गए थे। बात करते हैं कुलपति कौन है विश्वविद्यालय का, तो प्रोफेसर राजेंद्र वर्मा जो है प्रोफेसर वाइस चांसलर हैं हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब बढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की ओर। तो चौथा क्वेश्चन है 1920 के आसपास किसने शिमला में आइस स्केटिंग रिंग शुरू किया? Who started ice skating rink in Shimla around 1920? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है पीटर टाटोंग, सेकंड है ब्लेसिंगटन, थर्ड ऑप्शन है डेनियल विल्सन, फोर्थ ऑप्शन है विलियम हे। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी ब्लेसिंगटन। तो ब्लेसिंगटन द्वारा जो है 1920 में जो है शिमला में आइस स्केटिंग रिंग शुरू किया गया था। तो फ्रेंड्स ये कहा जाता है कि 1920 से पहले जो है यहाँ पर टेनिस खेला जाता था। तो ब्लेसिंगटन ने जो है टेनिस कोर्ट में पानी भर दिया और सुबह जब वो वापस लौटे तो पूरा टेनिस का जो कोर्ट था वो बर्फ़ की पतली परत से जमा हुआ था। तभी ब्लेसिंगटन को ये आइस स्केटिंग रिंग बनाने का ख्याल आया था और उसी के बाद से शिमला में एशिया का एकमात्र ओपन स्केटिंग रिंग जो है शुरू किया गया था। तो ये भी याद रखना है कि कब से शुरू किया गया, 1920 से शुरू किया गया, ब्लेसिंगटन द्वारा शुरू किया गया। इससे पहले यहाँ पर टेनिस खेला जाता था। ये कुछ चीज़ें जो हैं आपको पता होनी चाहिए। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो पांचवा क्वेश्चन है, मंडी के किस शासक ने 1625 ईस्वी में कमला किले का निर्माण किया था? Which ruler of Mandi built Kamla Kila in 1625 AD? तो इससे एक बात तो पता चल गई कि कमला किला कहाँ पर है, मंडी जिले में बनाया गया है। ऑप्शंस आपके सामने है, सूरज सेन ने बनवाया, अजबर सेन ने, बाहु सेन ने या सिद्ध सेन ने। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए सूरज सेन के द्वारा जो है कमला किला बनाया गया था। तो फ्रेंड्स कमला किला जो है इसे कमलागढ़ भी कहा जाता है। फ्रेंड्स गढ़ का मतलब ही क्या होता है, किला होता है। ये कब बनाया गया था? सेवनटीन्थ सेंचुरी यानी कि सत्रहवीं शताब्दी में जो है ये किला बनाया गया था। और फ्रेंड्स बात करें तो भारत में मंडी के पश्चिम में जो है ये किला सूरज सेन द्वारा बनाया गया था। फ्रेंड्स मंडी साम्राज्य जो है अपनी सुरक्षा के लिए बड़े-बड़े किलों पर निर्भर हुआ करता था। तो सूरज सेन ने कमलागढ़ किले का जो है अपने शासनकाल में निर्माण करवाया। उनका शासनकाल कब से कब तक कब तक रहा? तो 1788 से 1826 तक जो है उन्होंने शासन किया था मंडी में। इसके बाद जो है प्रतिष्ठित 360 किलो का सबसे सुरक्षित भंडार जो है उन्होंने जो है प्राप्त किया था, ये प्रतिष्ठा उन्होंने प्राप्त की थी। और महाराजा रणजीत सिंह ने जो है 1830 में जो है किले पर हमला किया। किस पर? कमला किले किले पर जो है उन्होंने हमला किया और 1840 में जो है इसे नष्ट कर दिया गया था। फिर कुछ साल बाद इसे वापस ले लिया गया और मंडी के राजाओं द्वारा इसका पुनर्निर्माण किया गया। तो ये छोटी सी स्टोरी है। अब हम फिलहाल इसकी हालत देखेंगे तो बहुत ही बुरी हालत इस किले की हो गई है क्योंकि इसकी कोई भी मेंटेनेंस अब नहीं की जा रही है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, केलोंग में प्रथम विश्वविद्यालय कब खुला? When was the first school opened in Keylong? Option है 1857, 1861, 1881 या फिर 1891। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी 1861 में जो है केलोंग में पहला जो है स्कूल खोला गया था। और बात करें कि ये जो स्कूल है वो किसके द्वारा खोला गया था, तो श्रीमान और श्रीमती यानी कि मिस्टर एंड मिसेस हाइड द्वारा जो है ये विश्वविद्यालय सॉरी विश्वविद्यालय ने स्कूल खोला गया था। तो पहला स्कूल खुला था केलोंग में 1861 में और मिस्टर एंड मिसेस हाइड के द्वारा जो है ये खोला गया था। तो होपफुली आपको याद रहेगा। अब बात करते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की। तो सेवेंथ क्वेश्चन है, शाहजहां ने नूरपुर के किस राजा को बलख के उज्बेकों के विरुद्ध लड़ने के लिए भेजा था? Which king of Nurpur was sent by Shahjahan to fight against the Uzbeks of Balkh? तो ऑप्शन है राजेंद्र सिंह, सेकंड ऑप्शन है बासु, थर्ड है जगत सिंह और फोर्थ ऑप्शन है मधानता प्रकाश। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी जगत सिंह। तो आइए इसके बारे में कुछ डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स शाहजहां ने जो है 1645 ईस्वी में नूरपुर रियासत के शासक जगत सिंह को जो है उज्बेकों को नियंत्रण करने के लिए भेजा। राजा जगत सिंह ने क्या है नूरपुर किले के अंतिम शासक भी माने जाते हैं। तो जगत सिंह की बात करें तो जगत सिंह शाहजहां के 10वें वर्ष में जो है काबुल के सरदार बनाए गए थे और जलाल तारीकी के पुत्र करीमदाद जो हैं इसने बड़ी चतुराई से इनको गिरफ्तार करवाया था। बताते हैं कि जाल जो जलाल तारीकी हैं इस्लाम धर्म का विरोधी था और 11वें वर्ष में जो है जमींदार दुर्ग पर जो है अधिक अधिकार करने के लिए इसे भेजा गया था। बड़ी वीरता दिखाकर उसने जो है दुर्ग पर जो है कब्जा प्राप्त कर लिया और बारहवें वर्ष यह लौट कर आया। इसे पुरस्कार मिला और जो है बलख का फौजदार इसे नियुक्त किया गया। चौदहवें वर्ष की बात करें तो चौदहवें वर्ष कांगड़ा की तराई में जो है उसके पुत्र जो है राजरूप को फौजीदार नियुक्त किया गया था और उससे जो है पर्वतीय राजाओं से भेंट लेने की आज्ञा बादशाह से प्राप्त कर ली थी। किंतु उसी समय क्या है, उसने मन में विरोध की भावना, उसके मन में विरोध की भावना जागी और उसके लिए जो है बादशाह ने खान जहाँ जो है बारह सदवाद खां और असादत खान जो है अधीन जो उनकी सेवाएं भेजी और सुल्तान जो ये मुराद बख्श थे उनके पीछे जो है उसे भेजा गया था क्योंकि वह जो है विरोधी बन गए थे। तो ये कुछ छोटी सी चीज़ें हैं जो बलख के उज्बेकों का जो ये युद्ध हुआ था उससे रिलेटेड है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस ग्राम में विश्व का प्राचीनतम लोकतंत्र रहा है? In which village of HP the world's oldest democracy existed? तो ऑप्शन है निरमंड, सेकंड ऑप्शन है रामपुर, थर्ड है मलाना, फोर्थ है कसौल। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? मलाना। तो बात करें विश्व के जो सबसे पुराने लोकतंत्र वाले जिले कुल्लू के मलाना गांव का जो है आज भी अपना ही एक अलग कानून है। यहाँ की आबादी की बात करें तो 2350 से अधिक आबादी वाले इस गांव का जो इतिहास है वो देवता जामलू यानी कि जमदग्नि ऋषि के बिना अधूरा है। तो फ्रेंड्स यहाँ के जो लोग हैं वो देवता जामलू जो है, जामलू के ही कानून और उनके आदेशों का पालन करते हैं और देव आदेश जो है आ, मिलता है उसी के अकॉर्डिंग ये लोग काम करते हैं। तो ये भी कहा जाता है कि देव आदेश ना मिलने के कारण यहाँ पर आज भी सड़क नहीं बनी है। और इतना ही नहीं, यहाँ के जो बाशिंदे हैं खुद को सिकंदर का वंशज मानते हैं क्योंकि कहा जाता है कि जो सिकंदर है वो यहाँ पर आए थे, तो आज भी उनके जो वंशज हैं वो वहाँ पर रहते हैं। अब बात करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की। तो नाइन्थ क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कमला नेहरू पार्क प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? Where is the famous Kamla Nehru park located in the Himachal Pradesh state? तो फ्रेंड्स बात करें कमला नेहरू पार्क की तो कमला नेहरू पार्क ऑप्शंस आपके सामने है नाहन, शिमला, डलहौजी, ऊना। तो कमला नेहरू पार्क है आपका डलहौजी में स्थित। तो याद रखिएगा कमला नेहरू पार्क हिमाचल प्रदेश में डलहौजी में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, हिमाचल पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई? When was Himachal road transport corporation established?
When was HRTC established? तो ऑप्शन है 20 अक्टूबर 1970, 22 अगस्त 1971, 26 नवंबर 1973, 24 सितंबर 1974। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, यानी कि 24 सितंबर 1974 को जो है HRTC की स्थापना हुई थी। फ्रेंड्स बात करते हैं तो 1958 से 1974 तक जो है इसे Mandi Kullu road transport corporation के नाम से जाना जाता था। याद रखिएगा HRTC को पहले जो है Mandi Kullu road transport corporation के नाम से जाना जाता था। 2 अक्टूबर 1974 को इसे जो है HRTC को सौंप दिया गया और बीते 70 साल से जो है HRTC यहाँ पर सेवाएं दे रही है। तो ये कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और प्लीज़ अगर आपको कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। Thank you friends, thank you for watching my video.